इंटरनेट की हेल्प से जितनी आसानी से हम अपने मल्टीपल सोर्स बना लेते हैं अर्निंग के, with the help of online, with the help of internet. कोई भी चीज आपको सीखनी है, कोई भी चीज आपको पढ़नी है, इंटरनेट आपकी मदद कर लेता है। और इंडिया में इंटरनेट की जो कॉस्ट है, you know that, बहुत ही नॉर्मल सा पेमेंट दे करके, मींस टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज में आपको टू गीग का डेटा, दो जीबी का डेटा पर डे के हिसाब से मिल जाता है। जितना आसान ये इंटरनेट हमें बना रहा है, जितना हमें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है, कहीं ना कहीं इसके डिमेरिट्स भी सामने आए हैं, डिमेरिट्स भी बहुत सारी देखने को मिली हैं। I am talking about the attacker, I am talking about the hacker. Multiple emails हमें रिसीव होती हैं कि आप स्पॉन्सरशिप ले लो और स्पॉन्सरशिप में आपको बहुत अच्छा अमाउंट दिखाया जाता है। Two thousand dollar, two thousand five dollars की ये आपकी डील हुई है और फिफ्टी परसेंट पेमेंट आपको काम के पहले मिल जाएगा, फिफ्टी परसेंट पेमेंट आपको काम के बाद मिलेगा। बट ये टोटली Fraud है और आपको भी पता है कि इंटरनेट के थ्रू कितने तरीके से Fraud किए जा सकते हैं। कभी हमें व्हाट्सएप पे लिंक आता है कि आप पांच मिनट काम करो, दो से तीन हजार रुपए पर डे कमाओ, राइट, महीने के पचास से साठ हजार कमाओ। कभी व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि आपकी लॉटरी निकली है, आपका केबीसी का एक ऑडियो क्लिप मिल जाता है, इस नंबर पे क्लिक करो, इस नंबर पे कॉल करो, हम एसबीआई के मैनेजर बोल रहे हैं, आपका एक करोड़ का, एक करोड़ की लॉटरी निकली है, या फिर एक ह्यूज अमाउंट पचास लाख की लॉटरी निकली है, पांच लाख की लॉटरी निकली है। ऐसे बहुत सारे मेथड attacker के थ्रू जो है डे टू डे मार्केट में लॉन्च किए जाते हैं और unfortunately due to lack of knowledge बहुत सारे बंदे, बहुत सारे मासूम बंदे इसका शिकार डे टू डे होते जा रहे हैं। मैं अपने अगर बात करूं अपने इस 14 इयर्स के IT career में, मेरे पास बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं कि आ, उनके अकाउंट से पेमेंट जा चुका है और उनकी गलती सिर्फ इतनी थी कि वो ऑनलाइन यूपीआई का कस्टमर केयर नंबर निकालते हैं, गूगल पे का कस्टमर केयर नंबर निकालते हैं। मान लीजिए हमने किसी को ट्रांसफर किया यूपीआई के थ्रू या गूगल पे के जरिए एंड अनफॉर्चुनेटली वो ट्रांसफर फेल हो गया, किसी भी रीजन से, नेटवर्क का इशू हो सकता है या फिर और भी कोई इशू हो सकता है कि आपका जो ट्रांजैक्शन है अमाउंट का वो फेल्ड हो चुका है और वो अमाउंट आपके अकाउंट से डेबिट हो चुका है और जो बेनिफिशियरी है उस बेनिफिशियरी के अकाउंट में भी रिसीव नहीं हुआ। हम क्या हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं और गूगल पे जाकर के उसका नंबर सर्च करना, कस्टमर केयर का नंबर सर्च करना, ढूंढना स्टार्ट कर देते हैं। रैंडम कोई सा भी नंबर दिखा हम उस पर कॉल करते हैं। एक्चुअल में ये लोग क्या करते हैं, इनका जो एसईओ होता है, ठीक है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जिसको बोलते हैं टेक्निकल टर्म्स में, ये अपना नंबर, ये अपना नंबर गूगल पे सर्च फीड कर देते हैं, साइट अपनी डुप्लीकेट क्रिएट करके एक, एक पेज की साइट बना करके उस पर सेटअप कर देते हैं। तो बहुत से मासूम बंदे उस गूगल, उस कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करते हैं और उनके इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर दे, करते हैं and unfortunately day to day काफी ज्यादा लॉस होता है।
ये तो मैं मेथड की बात कर रहा हूं, मैं अभी आपको लाइव एक ईमेल दिखाता हूं जो पूरी तरीके से फेक ईमेल है। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इंटरनेट अगर हम चला रहे हैं तो हमें एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए कौन सी ईमेल जो है Fraud है, कौन सी ईमेल फेक है और कौन सी ईमेल हमारी जेन्युइन है। अभी रिसेंटली, वैसे हमेशा आती रहती है, हर हफ्ते दस दिन में कोई ना कोई एक ईमेल ऐसी आती है जिसमें हमें स्पॉन्सरशिप का ऑप्शन देते हैं, क्योंकि you know that teach me cloud पे हमने लगभग 29,000 सब्सक्राइबर के आसपास गेन कर लिए हैं। तो ये टारगेट करते हैं, टारगेट इसलिए करते हैं कि 29,000 सब्सक्राइबर हैं तो डेफिनेटली ये स्पॉन्सरशिप भी देखेगा बंदा, क्योंकि स्पॉन्सरशिप में क्या होता है कि पांच से सात मिनट की वीडियो बना करके आपको अच्छा खासा अमाउंट मिल जाता है। बट स्पॉन्सरशिप को लेने से पहले आपको ध्यान में रखना है कि जो मेल या जो कन्वर्सेशन आपके साथ स्टार्ट हुआ है वो किसी जेन्युइन बंदे का है या कोई Fraud या कोई पर्टिकुलर Scammer बैकएंड में है जो आपको ईमेल भेज रहा है और आपसे आपकी इंफॉर्मेशन, आपके सिस्टम की इंफॉर्मेशन, आपके मशीन को हैक करने की कोशिश कर रहा है। मेरे पास अभी रिसेंटली एम आई से mail I on behalf of M I, जो you know that M I के बहुत सारे प्रोडक्ट है, मोबाइल फोन है और भी टेलीविजन या मल्टीपल प्रोडक्ट एम आई जो है लॉन्च करता है। ह्यूज अमाउंट, ह्यूज अमाउंट के ह्यूज प्रोडक्ट्स इनके अवेलेबल है मार्केट में और अच्छी खासी कंपनी है। एम आई के बिहाफ पे, I am not saying कि एम आई ने मेल, मेल मुझे भेजा है, क्योंकि मैंने विद इन मिनट उस मेल को फिल्टर किया और मुझे वो हंड्रेड परसेंट Fraud ईमेल लगा। उस ईमेल में क्या था, अभी मैं आपको स्क्रीन शेयर करके दिखाऊंगा भी कि उस ईमेल में किस तरीके से हमें मीन्स एक तरीके से फंसाने की कोशिश की जा रही है। मेल कुछ ऐसा है, मैं आपको डिटेल में बता देता हूं। मेल ये आती है कि I am the manager of M I sales team and I go through your YouTube channel and I like very much, और हमने डिसाइड किया है कि आप हमारे प्रोडक्ट का रिव्यू करिए, तीन से पांच मिनट की वीडियो क्रिएट करिए हमारे इस किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर, और उस वीडियो को आप हमें शेयर करिए गूगल ड्राइव के थ्रू, और हम आपको 50% पेमेंट देंगे जब आप वो रिकॉर्डिंग भेजेंगे, और 50% पेमेंट आपकी जाएगी जब आप उसको अपने यूट्यूब के चैनल पे अपलोड करेंगे। ठीक है, यहां तक सारी चीजें क्लियर है। बिल्कुल जेन्युइन तरीके से लगेगा कि हाँ, हो सकता है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको वो एमआई जो है अपनी सेल्स बढ़ाने के लिए हमारे व्यूअर को टारगेट कर रहा है। बट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको इसमें बहुत ही केयरफुल तरीके से देखना है। आइडेंटिफाई करना हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप जो मेल रिसीव करते हैं उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। आइडेंटिफाई इन द सेंस कि वो ईमेल जो है Fraud है या जेन्युइन है, उसकी जानकारी आपके लिए, उसकी जानकारी आपके पास होनी चाहिए।
अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपके पास पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार लाख सब्सक्राइबर हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। किसी भी ईमेल का रिप्लाई, किसी भी ईमेल के अटैचमेंट को आप अपने बेस मशीन पे डाउनलोड नहीं करोगे, आप अपने मशीन पे उसको इंस्टॉल नहीं करोगे, ये आपको ध्यान में रखना है। मैं आपको अभी स्क्रीन पे दिखाता हूं कि किस तरीके से वो हमें फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बस यही छोटी सी अपील है कि आप इंटरनेट के यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है, इंटरनेट से लर्निंग करिए, इंटरनेट से अर्निंग करिए, बट केयरफुल तरीके से। अटैकर बैठे हैं, वो उनका काम सिर्फ यही है कि वो नए नए बंदे को टारगेट करते हैं। कोई भी बंदा छोटी सी गलती करेगा और उसका काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है, राइट। तो चलिए स्क्रीन पे ले चलता हूं आपको और आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से ईमेल आई है और वो हमसे किस तरीके किस तरीके से आप आइडेंटिफाई करोगे कि वो गलत ईमेल है भाई, वो फ्रॉड ईमेल है, वो आपको फंसाने की कोशिश की जा रही है। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं।
अभी हम स्क्रीन पे आ गए हैं और मैं आपको डायरेक्टली ईमेल पे ले जाता हूँ। उसके पहले अपना यूट्यूब चैनल थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि होता क्या है कि कोई भी बंदा आसानी से, अगर आप एक यूट्यूबर है ना, तो कोई भी बंदा आपके ईमेल एड्रेस को आसानी से एक्सेस कर सकता है। कैसे? मान लीजिए मेरा ये यूट्यूब चैनल है teach Me Cloud का, और अगर आप इसके अबाउट सेक्शन में जाओगे तो ज़्यादातर बंदे अपने इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं।
Hello everyone, welcome back once.
डेफिनेटली हम ऑनलाइन पे यूट्यूब चैनल बना रखे हैं ताकि हम अपने थोड़ा सी बिजनेस को इंप्रूव कर सकें। अब जैसे मैंने यहाँ पे अपना मेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर, चलो WhatsApp number is a separate part, mail number हमने, मेल आईडी हमने मेंशन कर रखी है, मैनुअल नहीं मेंशन कर रखे हैं तब भी आप यहाँ से व्यू करके एक्सेस कर सकते हैं। किसी की भी मेल आईडी, किसी भी चैनल की मेल आईडी आप यहाँ से आसानी से एक्सेस कर पाएंगे। अब ये जो ईमेल है वो अटैकर को भी मिल रही है, राइट। सेम ईमेल एड्रेस आपके अटैकर के पास पहुंचा, अच्छे खासे आपके पास सब्सक्राइबर है, मान लीजिए सत्ताईस हज़ार, पचास, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार के आसपास। तो अब आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से वो ईमेल भेजते हैं। मेरे पास ये ईमेल आई है Xiaomi की तरफ से, Xiaomi की तरफ से। आ, ये देखिए यहाँ पे आई मोजिक समथिंग करके, good afternoon, we have as usual phone models, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको जेन्युइन तरीके से देंगे। इवन मैंने रिप्लाई भी किया, जानबूझ करके रिप्लाई किया है, क्योंकि विद इन सेकंड मैंने समझ लिया था कि ये जो मेल है ना, ये फेक मेल है। पहली चीज़ तो इनका डोमेन नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है डे वन से। कोई भी बंदा, नाम कोई सा भी हो सकता है, लेकिन आप देखिए एसोसिएटेड विद Xiaomi होना चाहिए या MI होना चाहिए। बेस्ट विशेस में MI team दे रहे हैं कि हाँ थोड़ा सा जेन्युइन लगे, बट आपका डोमेन नहीं है X A A G E T dot S K, it means that ये आपके, ये जो बंदा है ये Xiaomi से कतई भी बिलोंग नहीं करता, पहला।
दूसरा, मैंने जब इसको रिप्लाई किया send me detail and costing कि आप मुझे प्राइसिंग वगैरह बता दो, I am ready to work. अब दूसरी उनकी ईमेल आई, इमीडिएटली ईमेल आई, ठीक है, सेम डे दूसरे दिन उनकी ईमेल आई और यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छा सा मेल भेजा। इस बार इनका जो मेल आईडी है ऑफिशियल डॉट प्रो समथिंग, इनका जो एड्रेस है वो चेंज हो चुका है। इन्होंने सारी इन्फॉर्मेशन बताई कि ठीक है हम 2010 से मार्केट में हैं, एप्पल ये सब दुनियादारी बहुत सारी चीज़ें करते हैं और आप हमारे लिए टास्क परफॉर्म करिए, आपको 50% पेमेंट हम इमीडिएटली ट्रांसफ़र कर देंगे इन एडवांस जब आप अपनी रिकॉर्डिंग बना के हमें गूगल ड्राइव से भेजेंगे, और 50% पेमेंट आपकी जाएगी जब आप इस वीडियो को अपलोड कर देंगे, ठीक है। अब साथ ही साथ आप देखिए यहाँ पे वेबसाइट तो कोई भी लगा सकता है, ठीक है, ये स्वामी की ही वेबसाइट है, नॉट एन इशू। बट आप देखिए ये ड्रॉप बॉक्स का और एक ये अदर से मेगा करके एक आउट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ से हम फाइल एंड फोल्डर को ट्रांसफर करते हैं। इन्होंने दो हमें लिंक प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है, और ये बोला है कि आप इस पीडीएफ को गो थ्रू करिए, ये आपका एग्रीमेंट है, इसको आप रिव्यू करिए, चेक करिए, प्राइसिंग वगैरह की डिटेल इसमें है, आप क्लियर कर लेंगे कि आपको कितना अमाउंट मिलेगा, प्लस आप इसको फिल करिए, एग्री करिए और प्रोसीड करिए। ये दोनों जो फाइलें हैं, ये आपके जो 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 ये फाइलें हैं, ये एक तरीके से की लॉगर के स्पैम करने के लिए टूल्स इस्तेमाल किए हैं इन्होंने। अगर मैं इसको डाउनलोड करता हूँ, ठीक है, अगर मैं इसको डाउनलोड करता हूँ, गूगल इतना स्मार्ट है, लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम इतना स्मार्ट है, ये आपको इमीडिएटली बता देगा कि भाई ये जो है गूगल ने रिकॉग्नाइज किया है कि इसमें कुछ ना कुछ इशू हो सकता है और इस वजह से गूगल जो है इसको ब्लॉक कर रहा है। फिर भी आप नहीं मानते, ठीक है, फिर भी आप नहीं मानते, इसको डाउनलोड करते हैं किसी भी तरीके से। आप जैसे ही इसको डाउनलोड करेंगे अपने सिस्टम पे, आपके सिस्टम की इंफॉर्मेशन उस बंदे के पास पहुंच जाएगी जिसने इसे जिसने हमें ये मेल भेजा है। इंटरनेट है ऑन, आपके क्रोम की इंफॉर्मेशन पहुंच गई, आपके लॉगर्स की इंफॉर्मेशन पहुंच गई। सिर्फ आपका यूट्यूब अकाउंट ही नहीं, इसमें अगर आपने जो भी अकाउंट लॉगिन करके रखे हैं, जैसे मेरा याहू मेल इस पे लॉगिन है, यूट्यूब लॉगिन है, एज्योर का पोर्टल लॉगिन है, समटाइम बैंक के अकाउंट भी हम इस पे लॉगिन कर लेते हैं। तो अगर उसकी हिस्ट्री में कोई भी इंफॉर्मेशन, यूट्यूब तो पक्का जाएगा, याहू मेल पक्का वो हैक कर लेंगे, sometime I log in my web WhatsApp तो उसकी भी इंफॉर्मेशन चली जाएगी। ये जो लिंक है, ये लिंक पूरी तरीके से Fraud है, पूरी तरीके से scam है, जिसपे एक छोटा सा टूल आपके पूरे सिस्टम को विद इन सेकेंड हैक कर लेगा और आपको मालूम भी नहीं चलेगा। आप काम करते रहेंगे और बैकएंड से आपके सिस्टम को किसी न किसी बंदे के थ्रू हैंडल किया जा रहा होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, ऐसे किसी भी लिंक पे आप क्लिक नहीं करेंगे, ऐसी किसी भी सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड नहीं करेंगे जिसमें जरा से भी आपको लगता है कि ये ड्रॉप बॉक्स या गूगल ड्राइव से या मेगा ड्राइव से शेयर किया गया है आपके साथ, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे अगर हम बात करें तो अगेन बेस्ट रिगार्ड स्वामी। अब आप देखिए ये बार बार एक मल्ट एक what we can say that reputed company का नाम लेकर के आपको फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। ईमेल्स के थ्रू भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप देखिए Somi at the rate Gmail dot com, Somi मतलब एक कंपनी है, वो जीमेल अकाउंट यूज करेगी। आप यहाँ से क्लियर करिए ना, जीमेल अकाउंट कोई भी बना सकता है, Somi at the rate Somi के नाम से कोई से भी बंदा बना सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर आपका एम आई का डोमेन नहीं है तो हंड्रेड परसेंट ये Fraud है। आपको इस टूल के जरिए आपके सिस्टम की हैकिंग कोई ना कोई बंदा करना चाहता है। तो everyone please be aware, YouTuber है तब भी, नॉर्मल यूज़र है तब भी, इंटरनेट जितना लाइफ को आसान बना रहा है, कहीं ना कहीं वो बैकएंड से Fraud भी बहुत ज़्यादा कर रहा है। सो मेक श्योर कि आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही केयरफुली तरीके से, कोई भी ऐसी वेबसाइट पे ना विजिट करें, कोई भी ऐसे लिंक पे ना क्लिक करें जिसकी वजह से आपका नुकसान हो। So that's it guys, teach me cloud की एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी आपके साथ शेयर करनी। सतर्क रहें, सावधान रहें। Thank you guys, take care, bye bye. Teach me cloud को यूट्यूब के यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करिए और हम आपको ऐसे ही कंटेंट प्रोवाइड करते रहेंगे। Take care, bye bye.